Hello everyone, welcome back. आज हम बनाएंगे फैब्रिक पट्टी एंड लेस का यूज़ कर ब्यूटीफुल सा नेक का डिज़ाइन जो हम राउंड नेक के साथ बनाएंगे। तो गाइस बिना स्किप किए आप वीडियो को एंड तक देखें। डिज़ाइन को बनाने के लिए पेस्टिक की कटिंग मैंने ऑलरेडी करके रखी थी ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, और प्रेस करके इसे फैब्रिक के साथ हमने सेट भी कर लिया था और साइड का एक्स्ट्रा मार्जिन भी फैब्रिक का हमने कट करके रखा था। टोटल इसकी चौड़ाई हमारी डेढ़ इंच रहेगी। आधा आधा इंच हमारा साइड का जो पेस्टिक है उसका मार्जिन रहेगा और आधा इंच हमने इसे सेंटर से कट किया है, तो टोटल चौड़ाई इसकी डेढ़ इंच रहेगी। नीचे की तरफ भी हमने आधा इंच का मार्जिन रखा है। पेस्टिक की लंबाई हमने साढ़े ग्यारह इंच के करीब रखी है, अपने अकॉर्डिंग आप इसकी लंबाई रख सकती हैं। अब जो साइड में हमने फैब्रिक इस पे छोड़ा था उसे हम ग्लू लगाकर अंदर की तरफ चिपका लेंगे। आप चाहें तो प्रेस करके भी इसे अच्छे से सेट कर सकती हैं। हाथ की हेल्प से अगर आप इसको प्रेस करेंगी तो यह काफ़ी टाइम में अंदर की तरफ प्रेस होगा, तो आप डायरेक्टली इसे प्रेस की हेल्प से भी सेट कर सकती हैं। उससे यह बहुत ही ईजिली और अच्छे से सेट हो जाएगा। जैसे हमने एक साइड से ग्लू लगाया है और अंदर की तरफ फैब्रिक को फोल्ड किया है, दूसरी साइड भी ठीक इसी तरह से हमें फैब्रिक को फोल्ड करना है ग्लू लगाकर। तो गाइस चलिए हम आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए प्रेस की हेल्प से इसे अंदर की तरफ अच्छे से सेट करेंगे। बैक साइड से हमारा फैब्रिक सेट होने के बाद इस तरह से आएगा फैब्रिक पट्टी का लुक। पूरे फैब्रिक को हमें इसी तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। फोल्ड होने के बाद हमारे फैब्रिक पट्टी का लुक कुछ इस तरह से आएगा। फैब्रिक पट्टी के सेंटर में हम जॉइंट वाली लेस को स्टिच करेंगे, तो आप अपनी अकॉर्डिंग जॉइंट वाली लेस का यूज़ कर सकती हैं। जितना भी हमारा फैब्रिक पट्टी के सेंटर का मार्जिन होगा उसके अकॉर्डिंग ही हम फैब्रिक पट्टी के बीच लेस को स्टिच करेंगे। लेस को गाइज हम बैक साइड में रखेंगे और फैब्रिक पट्टी को ऊपर की तरफ और फैब्रिक पट्टी के किनारी किनारी पर सिलाई लगाते हुए हम लेस को स्टिच करेंगे। फैब्रिक पट्टी के दोनों साइड हमें इसी तरह से सिलाई को लगाना है ताकि लेस अच्छे से स्टिच हो। आज का डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल बनेगा, तो गाइस बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक देखें। इस तरह का ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बहुत ही अच्छा भी लगता है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। अगर आप कोई प्लेन फैब्रिक बना रही है या फिर कोई पाकिस्तानी ड्रेस, तो इस तरह के डिज़ाइन आप ट्राई कर सकती हैं। अब इसके साथ हम अपनी इस ब्यूटीफुल सी लेस का यूज़ कर और भी ज़्यादा इस डिज़ाइन को अट्रैक्टिव बनाएंगे। मैंने यह कॉटन वाइट कलर की लेस का यूज़ किया है। Cutwork वाली हमारी यह लेस होगी, तो फैब्रिक पट्टी के जस्ट नीचे की तरफ हम इस लेस को रखेंगे और इसके किनारे किनारे पर सिलाई लगाकर इसे भी हम अपनी फैब्रिक पट्टी के साथ सेट करेंगे।
लेस को हमें इस तरह से सेट करना है, तो पहले ही आप इसको अच्छे से सेट करके रखें और बाद में स्टिच करें कि तीनों साइड इसका जो डिज़ाइन है वह इक्वल आए। ऐसे इसे हम स्टिच करेंगे। मैंने इसे पिनअप करके रख लिया है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो और कॉर्नर बनाने में ज़्यादा टाइम भी ना लगे। अब हम आलपिन को ऐसे निकाल लेंगे। इस तरह की लेसेस मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाती है। आजकल लेस का वैसे भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है क्योंकि पाकिस्तानी सूट में इस तरह की लेसेस बहुत ज़्यादा लगती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें गाइस इस तरह के डिज़ाइन। फुल लेस को हमने इस तरह से स्टिच कर लिया है। डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत बनके हमारा ऐसे तैयार हुआ है। अब हम अपनी कुर्ती के साथ इसको स्टिच करेंगे। तो पहले तो मैंने एक गला ऑलरेडी सर्कल में कटिंग करके और इसे फैब्रिक के ऊपर भी चिपका के रखा हुआ था। इसका मेज़रमेंट मैंने इस तरह से रखा है, छः इंच इसकी चौड़ाई रखी है और साढ़े चार इंच इसकी लंबाई। नीचे की साइड हमने इस तरह से एक वी शेप का कट भी लगाया है दो इंच का, और एक इंच इस कट की चौड़ाई रखी है। अब हम इसे अपनी कुर्ती के फ्रंट साइड में ऐसे रखेंगे, क्योंकि यह गला हमारा बैक साइड जाएगा तो हम इसे फ्रंट साइड में ही करके रखेंगे और सेंटर में हम इस तरह से स्टिचिंग करेंगे ताकि यह एक साथ सेट रहे। यहाँ तक ही हमें इसे स्टिच करना है। अब हम इस राउंड नेक को इस तरह से उठाएंगे और बैक साइड में अपने इस डिज़ाइन को रखेंगे। हमें अपनी इस फैब्रिक पट्टी के डिज़ाइन को ऐसे रखना है कि यह हमारे गले के साथ अच्छे से सेट हो जाए, यानी साइड से है यह बाहर की तरफ ना निकले और राउंड में स्टिचिंग के साथ आ जाए। अब इस तरह से इसे हम इक्वल करके रख लेंगे और गले पर हम बाद में सिलाई लगाएंगे। पहले हम अपनी इस फैब्रिक पट्टी पर सिलाई लगाकर इसे कुर्ती के साथ स्टिच करेंगे। इस तरह से हमें साइड साइड में सिलाई लगानी है और इसे कुर्ती के साथ हम सेंटर में रखते हुए स्टिच करेंगे। इसके बाद हम गले को इस तरह से सेट करते हुए सेंटर में ही इक्वल करके रखेंगे और पेस्टिक के जस्ट साइड साइड में सिलाई लगाकर इसको भी हम स्टिच करेंगे। इससे पहले भी गाइज मैंने काफ़ी नेक के डिज़ाइन ट्राई किए हैं, अगर आप देखना चाहती हैं तो चैनल पर विजिट करें। साथ ही चैनल पर आपको trouser design and sleeve design से रिलेटेड डिज़ाइन भी मिलेंगे काफ़ी, जो काफ़ी यूनिक एंड ट्रेंडी है। बहुत ही डिटेलिंग के साथ हमने सारे डिज़ाइन बनाए हैं, आपको बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएंगे। तो गाइज आप चैनल पर विजिट करें और सभी डिज़ाइन को बिना स्किप किए देखें।
गले पर फुल इस तरह से हम सिलाई को लगा लेंगे और थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम इस तरह से कट करेंगे, जैसे हम नॉर्मली गले को करते हैं। सेंटर में हम इस तरह से एक कट लगाएंगे ताकि यह फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो और ऐसे बैक साइड में फोल्ड करेंगे और किनारी किनारी पर सिलाई लगाएंगे ताकि यह अच्छे से सेट हो जाए। कॉर्नर को हम ऐसे बाहर की तरफ निकालेंगे। गले के बैक साइड का जो हमारा मार्जिन है उसे हम तुरपाई करके या फिर सिलाई लगाकर रेडी करेंगे। और ब्यूटीफुल सा प्लेकेट के साथ हमारा यह डिज़ाइन इस तरह से बनके तैयार हुआ है। साइड से जो हमारी लेस चौड़ी होगी तो हम उसे सुई धागे की हेल्प से सेट करेंगे या फिर ग्लू की हेल्प से। तो ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन आई थिंक आपको पसंद आया होगा। डिज़ाइन आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स कर अपने कमेंट ज़रूर भेजें। साथ ही वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। यह थिंकिंग भी अपनी ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना पसंद करेंगी।